नमस्कार, VKBNews की खास पेशकश देश प्रदेश दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। शिवसेना नेता संजय राउत के संकेत बहुत कुछ कह रहे हैं। हाल ही के दिनों में जिस तरह से उन्होंने राहुल गांधी की प्रशंसा की है, उससे यूपीए को लेकर नए समीकरण की भविष्यवाणी रणनीतिकार कर रहे हैं। इसी बीच विकी कौशल और कैटरीना कैफ की आज होने वाली शादी जोरदार चर्चे में है। शादी से पहले की सभी रस्में पूरी हो चुकी है। अब आज दोनों हिंदू रीति रिवाज के अनुसार शादी कर परिणय सूत्र के बंधन में बंध जाएंगे। वहीं पुणे में प्रशासनिक सख्ती की तैयारी है। शहर भर में अवैध रूप से लगाए गए फ्लैक्स, बोर्ड, बैनर और झंडे को निकालने के खर्चे के लिए संबंधितों से एक से पाँच हजार रुपए के दंड के रूप में वसूला जाएगा। उधर राज्य स्वास्थ्य विभाग की परीक्षा के पेपर लीक प्रकरण में पुणे साइबर पुलिस ने और पांच लोगों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार किए गए लोगों में लातूर सार्वजनिक स्वास्थ्य विभाग के मुख्य प्रशासकीय अधिकारी, डॉक्टर और शिक्षक भी शामिल हैं। तो पुणे निवासी युवराज भोसले के खिलाफ बलात्कार के एक मामले सहित तीन नई प्राथमिकी दर्ज की गई है। मुंबई साइबर पुलिस ने इकतीस वर्षीय महिला से मैट्रिमोनियल साइट के जरिए 30 लाख रुपए की ठगी करने के आरोप में गिरफ्तार किया है। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
क्या शिवसेना यूपीए में शामिल होगी? इसका जवाब आसान नहीं, लेकिन शिवसेना नेता के संकेत कुछ कुछ कहते हैं। शिवसेना सांसद संजय राउत ने एक निजी चैनल के इंटरव्यू में कहा था कि उन्होंने एक बैठक में राहुल गांधी से बात की थी और कहा था कि उन्हें संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन यानी यूपीए को कांग्रेस के नेतृत्व में पुनर्जीवित करना चाहिए। संजय राउत ने कहा कि उन्होंने राहुल गांधी से कहा था कि वे एक कदम और आगे बढ़े और यूपीए को पुनर्जीवित करें। उन्होंने यह भी संकेत दिया कि शिवसेना इसमें शामिल हो सकती है। शिवसेना फिलहाल तीन सदस्यीय गठबंधन सरकार का हिस्सा है। इस सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि मैंने राहुल गांधी से कहा, सभी को आमंत्रित करें, लोग आकर शामिल नहीं होंगे। शादी या समारोह में भी हमें निमंत्रण भेजना होता है। उन्होंने कहा कि आमंत्रण आने दीजिए, उसके बाद हम इस पर विचार करेंगे। मैंने यह बात शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे को बता दी है। शिवसेना नेता ने राहुल गांधी की भी जमकर प्रशंसा की। उन्होंने कहा कि जिस तरह से लोग राहुल के बारे में सोचते हैं वह सही नहीं है, वह भी अच्छा सोचते हैं। उनकी पार्टी में कुछ कमियां जरूर है, लेकिन वे अच्छे हैं। वह उन मुद्दों को हल करना चाहते हैं।
विकी कौशल और कैटरीना कैफ आज शादी के बंधन में बंधने वाले हैं। शादी शाही अंदाज में राजस्थान में होने जा रही है। अपने अपने परिवार और दोस्तों के मौजूदगी में दोनों ने एक दूसरे का हाथ थाम जीवन भर के हमसाथी बन जाएंगे। शादी से पहले की सभी रस्में पूरी हो चुकी है। अब आज दोनों हिंदू रीति रिवाज के अनुसार शादी कर परिणय सूत्र के बंधन में बन जाएंगे। कैटरीना और विक्की की शादी के लिए एक विशेष मंडप तैयार किया जाएगा, जिसे पूरी तरह से रजवाड़े स्टाइल में बनाया गया है। पिंक विला की एक रिपोर्ट के मुताबिक कैटरीना और विक्की चारों तरफ से शीशे में बंद मंडप के अंदर सात फेरे लेंगे। कहा तो ये भी जा रहा है कि शादी के बाद विक्की और कैटरीना चौथ माता मंदिर में आशीर्वाद लेंगे। दरअसल मान्यता है कि यहाँ शादी की रस्में माता के दर्शन के बाद ही पूरी मानी जाती है। सबसे बड़ी बात है कि इस समारोह से जुड़ी कोई भी तस्वीर अभी सामने नहीं आ रही है। इसका भी खुलासा हो गया है। दरअसल इन दोनों को एक ओटीटी कंपनी ने शादी की तस्वीरों के लिए बड़ा ऑफर दिया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक जिस ओटीटी कंपनी ने कैटरीना और विक्की को ऑफर दिया है, वह दोनों की शादी के वीडियोस को ओटीटी प्लेटफॉर्म पर स्ट्रीम करने की प्लानिंग कर रही है। इसके लिए उन्होंने 100 करोड़ रुपए का ऑफर रखा है। पुणे में अवैध रूप से लगाए गए विज्ञापन वाले बैनर को लेकर मनपा प्रशासन गंभीर दिख रही है। गैरकानूनी विज्ञापन, फ्लेक्स, बोर्ड, बैनर और झंडे को निकालने के खर्चे के लिए संबंधितों से एक से पाँच हजार रुपए दंड के रूप में वसूला जाएगा। बता दें कि पुणे में बड़े पैमाने पर विज्ञापन वाले फ्लेक्स लगाए गए हैं। इसके साथ ही अवैध बोर्ड, बैनर और झंडे की बड़ी संख्या की वजह से शहर की तस्वीर बदसूरत बन रही है। मनपा की ओर से समय-समय पर फ्लेक्स, बोर्ड, बैनर हटाए जाते हैं। कोई कार्रवाई न होने से अवैध बोर्ड, बैनर की बाढ़ सी आ गई है। दूसरी ओर बैनर निकालने के लिए मनपा को बहुत खर्च करना पड़ता है, साथ ही मैन पावर भी बड़े पैमाने पर लगता है। वहीं बैनर हटाने को लेकर मनपा के कर्मचारी और संबंधित के बीच विवाद हो जाता है। इस पृष्ठभूमि पर पुणे मनपा ने 2009 में सर्वसाधारण सभा द्वारा मंजूर किए गए नीति की सख्त अंमलबजावनी कर अवैध बोर्ड, बैनर लगाने के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए कमर कस ली है। इसके अनुसार 1 से 10 बोर्ड लगाने वालों की ओर से कम से कम एक हजार रुपये और ज्यादा से ज्यादा पाँच हजार दंड वसूले जाएंगे। सूत्रों के अनुसार अवैध रूप से विज्ञापन फ्लेक्स लगाने वालों को नोटिस भेजकर संबंधित उनसे परमिट शुल्क व जब से बोर्ड लगाया गया है तब से शुल्क वसूले जाएंगे। देरी होने पर जुर्माना भी वसूला जाएगा। राज्य स्वास्थ्य विभाग की परीक्षा के पेपर लीक प्रकरण में पुणे साइबर पुलिस ने और 5 लोगों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार किए गए लोगों में लातूर सार्वजनिक स्वास्थ्य विभाग के प्रमुख प्रशासकीय अधिकारी, डॉक्टर और शिक्षक शामिल है। सार्वजनिक स्वास्थ्य विभाग के प्रमुख प्रशासकीय अधिकारी प्रशांत वेंकटराव बडगिरे, डॉक्टर संदीप त्रिंबकराव जोगदंड, उद्धव प्रहलाद नागरगोजे, श्याम महादू म्हस्के, राजेंद्र पांडुरंग सानप को गिरफ्तार किया गया है।
इससे पहले अनिल गायकवाड़, विजय मुर्राडे, प्रकाश मिसाल, संदीप भुतेकर, बबन मुंडे, सुरेश जगताप को गिरफ्तार किया गया था। यह जानकारी साइबर क्राइम ब्रांच की पुलिस उपायुक्त भाग्यश्री नवटके ने दी। उन्होंने बताया कि स्वास्थ्य विभाग की ओर से मुख्य प्रशासकीय अधिकारी स्मिता कारेगांवकर ने पुणे साइबर पुलिस में शिकायत दी थी। इसके अनुसार साइबर पुलिस थाने में एफआईआर दर्ज किया गया। पेपर लीक मामले में पुणे साइबर पुलिस ने तकनीकी जांच में मिले जानकारी के आधार पर पांच लोगों को गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार किए गए आरोपियों को शिवाजीनगर अदालत में पेश किया गया। उन लोगों को 12 दिसंबर तक पुलिस कस्टडी में रखने का आदेश दिया गया। पुणे निवासी युवराज भोसले के खिलाफ बलात्कार के एक मामले सहित तीन नई प्राथमिकी दर्ज की गई है। मुंबई साइबर पुलिस ने शहर के 31 वर्षीय एक महिला से मैट्रिमोनियल साइट के जरिए 30 लाख रुपए की ठगी करने के आरोप में गिरफ्तार किया है। शिकायतकर्ता ठाणे की एक तलाकशुदा महिला है और दावा किया कि भोसले ने उसे ब्लैकमेल किया तथा उसके साथ बलात्कार किया। साइबर पुलिस के एक अधिकारी ने कहा कि आरोपी महिलाओं को लुभाने के लिए छत्रपति शिवाजी महाराज के आठवें वंशज के रूप में पेश करता था। खुद को बहुत अमीर दिखाकर वह उनसे शादी करने का वादा करके महिलाओं का विश्वास हासिल कर लेता था और जब शादी की तारीख नजदीक आती थी तो वह कहानियों के साथ आता था कि उसके घर पर आयकर छापे पड़े हैं, करोड़ों रुपए जब्त कर लिए गए हैं। बाद में वह अपने पीड़ितों से विभिन्न झूठ बहाने से पैसे लेता था। वहीं विरार पुलिस के अनुसार उस पर मॉडलिंग फर्म के जरिए महिलाओं को ठगने का आरोप है। मॉडलिंग में भोली भाली लड़कियों को नौकरी देने का वादा करते हुए भोसले उन्हें लुभाता था और उनसे पैसे निकालता था। उनका विश्वास हासिल करने के लिए वह कुछ साइड ब्रांड के मॉडलिंग शूट करवाता था।
भारत के पहले chief of defence staff general Bipin Rawat का बुधवार को तमिलनाडु के कुन्नूर में हेलीकॉप्टर क्रैश में निधन हो गया। इसके बाद देश के अगले सीडीएस को लेकर कमेटी ऑन सिक्योरिटी की हाई लेवल मीटिंग हुई। सूत्रों के अनुसार नया नाम तय कर लिया गया है। वहीं चश्मदीद ने बताया कि हेलीकॉप्टर क्रैश के बाद भी रक्षा प्रमुख जनरल बिपिन रावत जिंदा थे। हादसे के बाद M I one seven V five के मलबे के निकाले जाने पर उन्होंने हिंदी में अपना नाम भी बताया था। इसी बीच पूर्व सीजीआई ने अपनी किताब में अप्रैल 2019 में लगे यौन उत्पीड़न का भी जिक्र किया है। उन्होंने कहा कि मुझे उस पर बेंच पर जज नहीं होना चाहिए था। उधर बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और आरजेडी प्रमुख लालू प्रसाद यादव के बेटे तेजस्वी यादव आज सात फेरे लेंगे। इसके अलावा सरकार ने तय किया है कि 9 से ज्यादा सिम कार्ड रखने वाले ग्राहकों का फिर से सत्यापन होगा। यदि उनका सत्यापन नहीं हुआ तो सिम कार्ड को बंद कर दिया जाएगा। देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
भारत के पहले chief of defence staff general Bipin Rawat का बुधवार को तमिलनाडु के कुन्नूर में हेलीकॉप्टर क्रैश में निधन हो गया। उनके साथ उनकी पत्नी, सैन्य अधिकारियों समेत तेरह लोगों की मौत हो गई। गृह मंत्री राजनाथ सिंह से इस दुखद घटना की जानकारी मिलने के कुछ ही घंटे के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी यानी सीसीएस की अहम बैठक हुई। रिपोर्ट्स की माने तो इस बैठक में देश के अगले सीडीएस के नाम पर चर्चा भी हुई। दरअसल चीन से टकराव के बीच सरकार के लिए किसी सैन्य अफसर को इस अहम पद की ज़िम्मेदारी सौंपना ज़रूरी हो गया। आधिकारिक तौर पर तो सीसीएस की बैठक से कोई बड़े ऐलान की बात सामने नहीं आई है। लेकिन माना जा रहा है कि मीटिंग के दौरान नेताओं ने सीडीएस पद के लिए जिन वरिष्ठ सैन्य अफसरों के नाम पर चर्चा की, उनमें army chief general M M Naravane का नाम सबसे ऊपर रहा। इसकी एक वजह यह है कि जनरल नरवने तीनों सेनाओं, थल सेना, वायुसेना, नौसेना के प्रमुखों में सबसे वरिष्ठ है। जनरल नरवने सेना प्रमुख के पद से अगले साल अप्रैल में रिटायर होने वाले हैं। सेना के संशोधित नियमों के मुताबिक चीफ ऑफ़ डिफेंस स्टाफ पद पर कोई सैन्य अधिकारी पैंसठ साल की उम्र तक सेवा दे सकता है। वही तीनों सेना प्रमुख का कार्यकाल बासठ साल की उम्र या तीन साल, जो भी पहले हो, तक का होता है। हेलीकॉप्टर क्रैश के बाद भी रक्षा प्रमुख अध्यक्ष जनरल बिपिन रावत ज़िंदा थे। हादसे के बाद M I one seven V five के मलबे से निकाले जाने पर उन्होंने हिंदी में अपना नाम भी बताया था। यह जानकारी बचाव दल के एक सदस्य ने दी। जनरल रावत के साथ एक अन्य सवार को भी निकाला गया था। बाद में उनकी पहचान ग्रुप कैप्टन वरुण सिंह के रूप में हुई। ग्रुप कैप्टन हादसे में ज़िंदा बचे एकमात्र व्यक्ति है। उनका भी इलाज चल रहा है। दुर्घटना के बाद घटनास्थल पर पहुँचे वरिष्ठ फायरमैन और बचावकर्मी एनसी मुरली ने बताया कि हमने दो लोगों को ज़िंदा बचाया। इनमें से एक सीडीएस रावत थे। मुरली ने बताया कि जैसे ही हमने उन्हें बाहर निकाला, उन्होंने रक्षा कर्मियों से हिंदी में धीमे स्वर में बात की और अपना नाम बोला। अस्पताल ले जाते समय उनकी मौत हो गई। मुरली के अनुसार वो तुरंत दूसरे व्यक्ति की पहचान नहीं कर सके, जिसमें अस्पताल ले जाया गया और उसका अभी इलाज चल रहा है। मुरली ने कहा कि जनरल रावत ने बताया कि उनके शरीर के निचले हिस्से में गंभीर चोटें आई है। इसके बाद उन्हें चादर में लपेटकर एंबुलेंस में ले जाया गया। बचाव दल को इस इलाके को बचाव कार्यों में मुश्किल का सामना करना पड़ा। यहाँ आग बुझाने के लिए दमकल वाहन को ले जाने के लिए कोई रास्ता नहीं था। मुरली ने कहा कि हमें पास की नदी और घरों में बर्तनों में पानी लाना पड़ता था। ऑपरेशन बहुत कठिन था, क्योंकि हमें लोगों को बचाने या शवों को निकालने के लिए हेलीकॉप्टर के नुकीले टुकड़ों को अलग करना पड़ा।
जस्टिस फॉर the जज एन ऑटोबायोग्राफी। अपनी किताब में देश के पूर्व चीफ जस्टिस रंजन गोगोई ने अयोध्या मसले पर फैसले समेत कई और बातों का जिक्र किया है। पूर्व चीफ जस्टिस जस्टिस गोगोई ने अपने पुस्तक में कहा है कि उन्होंने लगातार एक महीने से भी ज्यादा इस विवादित मामले पर सुनवाई की। लगातार 40 दिन तक सभी पक्षों की दलील सुनी, उसके बाद अपना फैसला सुनाया। ईश्वरीय प्रेरणा से यह ऐतिहासिक फैसला सुनाया और सभी पक्षों के लोग उस पर राजी हो गए। गोगोई ने फैसले के बाद का एक वाक्य भी जिक्र किया है। उन्होंने बताया कि 9 नवंबर 2019 को राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद मामले में एक सर्वसम्मत फैसला देने के बाद वो अपने बेंच के सहयोगियों के साथ होटल ताज मानसिंह गए थे। वहां सभी रात के खाने के लिए गए थे। एक अच्छी शराब का ऑर्डर भी दिया था। इसी तरह पूर्व सीजेआई ने इसी तरह पूर्व सीजेआई ने अपनी किताब में अप्रैल 2019 में लगे यौन उत्पीड़न का भी जिक्र किया है। उन्होंने कहा कि यौन उत्पीड़न का मामला जब आया तो वे 20 अप्रैल 2019 को सुप्रीम कोर्ट की विशेष बैठक बुलाई थी और पीठ की अध्यक्षता भी की थी। लेकिन पुस्तक विमोचन के अवसर पर बोलते हुए उन्होंने कहा कि उन्हें उस पीठ का हिस्सा होने का खेद है। मुझे बेंच पर जज नहीं होना चाहिए था। मैं बेंच का हिस्सा न होता तो शायद अच्छा होता। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और आरजेडी प्रमुख लालू प्रसाद यादव के बेटे तेजस्वी यादव आज सात फेरे लेंगे। कल रोहिणी ने ट्वीट कर कहा था, भाई के सिर पर सेहरा है, सजने वाला खुशियों से गुलजार घर का आंगन है होने वाला। इससे अटकलें लगाई जा रही है कि आज राजद नेता शादी के पवित्र बंधन में बन जाएंगे। तेजस्वी की होने वाली पत्नी का नाम राजश्री है। वह हरियाणा के रेवाड़ी जिले की रहने वाली है। तेजस्वी और राजश्री के विवाह समारोह में मेहमानों की संख्या काफी सीमित है। निकटतम व खास मेहमान आज सुबह तक राजधानी पहुंचे। बता दें, राजश्री और तेजस्वी दोनों एक दूसरे को काफी पहले से जानते हैं। शादी के लिए कई महीनों से बातचीत चल रही थी। आखिरकार दिसंबर में जाकर फाइनल हुई। सूत्रों के अनुसार तेजस्वी यादव की होने वाली दुल्हन यादव नहीं है। ऐसे में चर्चा है कि यह लालू परिवार में होने वाला पहला अंतरजातीय विवाह है। इसी वजह से बताया जा रहा है कि लालू यादव नाराज है। लालू के परिवार में अभी तक सभी बच्चों की शादी यादव जाति से ताल्लुक रखने वाले परिवारों से हुई है। वही माना जा रहा है कि तेजस्वी लव मैरिज कर रहे हैं। तेजस्वी यादव वर्तमान में बिहार में नेता प्रतिपक्ष की भूमिका निभा रहे हैं। वे राघोपुर विधानसभा सीट से विधायक हैं। राजनीति में आने से पहले वह क्रिकेट खिलाड़ी हुआ करते थे। सरकार ने तय किया है कि 9 से ज्यादा सिम कार्ड रखने वाले ग्राहकों का फिर से सत्यापन होगा। यदि उनका सत्यापन नहीं हुआ तो सिम कार्ड को बंद कर दिया जाएगा। जम्मू कश्मीर और नॉर्थ ईस्ट के राज्यों के लिए यह संख्या 6 ही है।
केंद्र सरकार ने डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन ने यह आदेश दिया है। दूरसंचार विभाग की तरफ से जारी आदेश के अनुसार ग्राहकों के पास अनुमति से अधिक सिम कार्ड पाए जाने की स्थिति में उन्हें अपनी मर्जी का सिम चालू रखने और शेष को बंद करने का विकल्प दिया जाएगा। विभाग द्वारा किए गए विश्लेषण के दौरान यदि किसी ग्राहक के पास सभी दूरसंचार सेवा प्रदाता कंपनियों के सिम कार्ड निर्धारित संख्या से अधिक पाए जाते हैं तो सभी सिम का फिर से सत्यापन किया जाएगा। दूरसंचार विभाग ने यह कदम दरअसल वित्तीय अपराधों, आपत्तिजनक कॉल, स्वचालित कॉल और धोखाधड़ी गतिविधियों की घटनाओं की जांच करने को लेकर उठाया है। इससे इन पर नकेल कसना आसान होगा। विभाग ने दूरसंचार कंपनियों से उन सभी मोबाइल नंबर को डेटाबेस से हटाने के लिए कहा है जो नियम के अनुसार उपयोग में नहीं है।
सरकार विरोधी एक सोशल मीडिया पोस्ट को लेकर 2019 में युवक की हत्या करने वाले 20 छात्रों को बांग्लादेश में मौत की सजा सुनाई गई है। 21 वर्षीय अबरार फहद का शव हॉस्टल के उसके कमरे में बुरी तरह क्षत विक्षत हालत में मिला था। इसी बीच WHO ने फिर चेताया है कि कोरोना से मौतें और अस्पताल में भर्ती होने वाले मरीजों की संख्या बढ़ने की संभावना है। WHO ने अपने साप्ताहिक रिपोर्ट में कहा कि करीब दो हफ्तों में नया वेरिएंट सत्तावन देशों तक पहुंच चुका है। वहीं कोविड प्रतिबंधों के उल्लंघन पर दो साल की जेल की सजा काटने वाली म्यांमार की अपदस्थ नेता आंग सान सू की की मुश्किलें और बढ़ सकती है। अगर वह अन्य सभी मामलों में भी दोषी पाई जाती है तो उन्हें 100 साल से अधिक की सजा मिल सकती है। उधर म्यांमार की सेना ने 11 ग्रामीणों की गोली मारकर हत्या कर दी और सबूत को मिटाने के लिए शव को आग के हवाले कर दिया। तो अमेरिकी सीनेट ने बाइडन प्रशासन के उस प्रस्ताव को खारिज कर दिया जिसमें निजी कारोबारों से जुड़े लोगों को टीकाकरण अनिवार्य करने का प्रस्ताव दिया था। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
सरकार विरोधी एक सोशल मीडिया पोस्ट को लेकर 2019 में युवक की हत्या करने वाले 20 छात्रों को बांग्लादेश में मौत की सजा सुनाई गई है। 21 वर्षीय अबरार फहद, जिस छात्र की हत्या हुई थी, उसका शव हॉस्टल के उसके कमरे में बुरी तरह शत-विशत हालत में मिला था। फहद ने हत्या के कुछ ही घंटे पहले एक फेसबुक पोस्ट में अपने प्रधानमंत्री शेख हसीना की भारत से जलसंधि करने के लिए आलोचना की थी। अबरार फहद को क्रिकेट बैट और अन्य पैनी नुकीली चीजों से छह घंटे तक पीटा गया था। पीटने वाले ये 25 छात्र सत्तारूढ़ आवामी लीग के छात्र दल बांग्लादेश छात्र लीग के सदस्य थे। इनमें से 20 आरोपियों को मौत की सजा सुनाई हुई है, जबकि बाकी पांच को उम्र कैद। तीन आरोपी अभी फरार है। ये सभी घटना के वक्त 20 से 22 वर्ष के बीच के थे और फहद के साथ बांग्लादेश की प्रतिष्ठित यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग में पढ़ते थे। सजा सुनाए जाने के बाद फहद के पिता बरकतुल्लाह ने कहा कि मैं इस फैसले से खुश हूँ। मुझे उम्मीद है कि सजा पर अमल जल्द किया जाएगा। सजा के फैसले पर देश के न्याय मंत्री अनीसुल हक ने कहा कि इससे जाहिर होता है कि ऐसे अपराध करने के बाद कोई भी बच नहीं पाएगा। वहीं कुछ आरोपियों के वकील फारूक अहमद ने कहा कि फैसले के खिलाफ ऊपरी अदालत में अपील की जाएगी।
विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कहा कि ओमिक्रॉन सत्तावन देशों में पहुंच चुका है। ऐसे में कोरोना से मौतें और अस्पताल में भर्ती होने वाले मरीजों की संख्या बढ़ने की संभावना है। WHO ने अपने साप्ताहिक रिपोर्ट में कहा है कि करीब दो हफ्तों में ही नया वेरिएंट सत्तावन देशों तक पहुंच चुका है। अधिकतर केस उन लोगों में मिले हैं जो विदेश से लौटे हैं। ओमिक्रॉन के कारण होने वाली बीमारी की गंभीरता का आकलन करने के लिए और अधिक डेटा की आवश्यकता है। एजेंसी ने कहा कि आने वाले हफ्तों में यूरोपीय देशों में कोविड से मौतें और अस्पताल में भर्ती होने वाले की संख्या बढ़ेगी। ऐसे में यह जरूरी है कि टीकाकरण की रफ्तार तेज हो जाए, क्योंकि फिलहाल इससे बचने का सर्वोत्तम उपाय यही है। इसलिए प्रोटोकॉल का पूरी तरह पालन करें। उन्होंने कहा कि ओमिक्रॉन ने हालात और ज्यादा चिंताजनक बना दिए हैं। इसी बीच फाइजर ने कहा कि उनके कोविड 19 टीके की एक बूस्टर खुराक नए वेरिएंट से रक्षा कर सकती है। भले शुरुआती दो खुराक का प्रभाव काफी कम नजर आए। फाइजर और उसके सहयोगी बायोएनटेक ने कहा कि प्रयोगशाला परीक्षणों में दिखा कि ओमिक्रॉन के खिलाफ एक बूस्टर डोज ने तथाकथित तटस्थ एंटीबॉडी के स्तर को 25 गुना बढ़ा दिया है। म्यांमार की अपदस्थ नेता आंग सान सू की पर चल रहे कई मुकदमों में से पहले में उन्हें देश के कोविड प्रबंधनों के एक उल्लंघन पर दो साल की जेल की सजा सुनाई गई है और अगर वह अन्य सभी मामलों में भी दोषी पाई जाती है तो उन्हें सौ साल से अधिक की सजा मिल सकती है। फरवरी में देश की सत्ता सेना के नियंत्रण में आने के बाद से सू की नजरबंद है। हालांकि वह अपने ऊपर लगे सभी आरोपों से इनकार करती है। कोरोना प्रतिबंधों के उल्लंघन पर म्यांमार की अपदस्थ नेता आंग सान सू की को दो साल की सजा सुनाई गई है। फैसले और जेल की सजा की संयुक्त राष्ट्र, यूरोपीय संघ और यूके सरकार सहित कई अंतर्राष्ट्रीय संगठनों ने निंदा की है। सभा ने मुकदमे को राजनीति से प्रेरित बताया है। सरकारी टेलीविजन के अनुसार उन्हें मूल रूप से चार साल की सजा सुनाई गई थी, लेकिन देश के सैन्य प्रमुखों द्वारा सजा को आधा कर दिया गया। उन्नीस सौ उनब्बे से 2010 की अधिकांश अवधि के दौरान घर में नजरबंद रहने के बाद National League for Democracy party का नेतृत्व करने वाली आंग सान सू की की चुनावी सफलता को व्यापक रूप से उनके महत्वपूर्ण क्षण और म्यांमार में लोकतंत्र के लिए एक प्रमुख अवसर के रूप में देखा गया था, लेकिन उनका उद्भव जितनी तेजी से हुआ था, उतार भी उतनी ही तेजी से हुआ। लोकतंत्र समर्थकों को बंदूक के बल पर कुचल रही म्यांमार की सेना की तानाशाही बढ़ती ही जा रही है। रिपोर्ट के अनुसार इस बार म्यांमार की सेना ने ग्रामीणों पर कहर बरपाया है। बताया जा रहा है कि म्यांमार की सेना ने 11 ग्रामीणों की गोली मारकर हत्या कर दी है और सबूत को मिटाने के लिए शव को आग के हवाले कर दिया। म्यांमार के उत्तर पश्चिम के सांगाइंग क्षेत्र के डॉन ताओ गांव में जले हुए शव की तस्वीरें और एक वीडियो सोशल मीडिया पर फैल जाने के बाद घटना की जानकारी सामने आई। इस वीडियो फुटेज को पुरुषों को गोली मारने और जलाने के कुछ ही समय बाद लिया गया था।
वही कुछ पीड़ित कथित तौर पर उस समय भी जीवित थे जब वीडियो बनाया जा रहा था। एक फरवरी के तख्तापलट के बाद इस क्षेत्र में सैन्य शासन के विरोधियों द्वारा स्थापित जुंटा की सेना और मिलिशिया के बीच भयंकर लड़ाई देखी गई है। वीडियो में देखा जा सकता है कि पहले सेना ने कुछ गांव वालों को इकट्ठा किया, फिर हाथ बांध दिए और गोली मार दी। इसके बाद सबूत मिटाने के लिए शव को आग के हवाले कर दिया। संयुक्त राष्ट्र के प्रवक्ता स्टीफन दुजारिक ने 11 लोगों की भीषण हत्या की रिपोर्टों पर गहरी चिंता व्यक्त की और इस तरह की हिंसा की कड़ी निंदा करते हुए कहा, विश्वसनीय रिपोर्टों से संकेत मिलता है कि मारे गए लोगों में पांच बच्चे भी शामिल हैं। अमेरिकी सीनेट ने बाइडन प्रशासन के उस प्रस्ताव को खारिज कर दिया जिसमें निजी कारोबारों से जुड़े लोगों को टीकाकरण अनिवार्य करने के प्रस्ताव दिया गया था। प्रस्ताव में सौ या अधिक श्रमिकों वाले व्यवसायों में उनके कर्मचारियों को कोरोना वायरस के खिलाफ टीका लगाया जाए या साप्ताहिक परीक्षण के लिए प्रस्तुत किया जाए। सीनेट में इसको लेकर वोटिंग भी कराई गई, जिसमें बावन अड़तालीस वोट हासिल हुए। हालांकि अदालतों ने इसे अभी के लिए रोक लगा दी है। फिर भी वोट ने सीनेटरों को एक ऐसी नीति के विरोध में आवाज उठाने का मौका दिया जिसके बारे में उनका कहना है कि इससे व्यवसायों से घर वापस आने का डर पैदा हो गया है और उन असंबद्ध घटकों से जो अपनी नौकरी खाने की चिंता करते हैं, नियम को लागू होना चाहिए। नियम के तहत सौ या अधिक श्रमिकों वाली निजी क्षेत्र की कंपनियों को अपने कर्मचारियों को कोविड 19 के खिलाफ पूरी तरह से टीका लगाने या साप्ताहिक रूप से वायरस के लिए परीक्षण करने और काम पर मास्क पहनने की आवश्यकता होती है। व्यावसायिक सुरक्षा और स्वास्थ्य प्रशासन ने कहा कि यह अनुपालन पर कंपनियों के साथ काम करेगा, लेकिन प्रत्येक उल्लंघन के लिए उन्हें तेरह हजार डॉलर से अधिक तक जुर्माना देगा। हालांकि मुकदमेबाजी के रूप में कार्यान्वयन और प्रवर्तन निलंबित है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।